Hello everyone, welcome to BrainShocks। मेरा नाम रजत है और इस वीडियो सीरीज में हम कर रहे हैं इंजीनियरिंग मैथ्स के GATE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ऑल ब्रांचेस, ठीक है। और हर वीडियो में हम पाँच क्वेश्चंस करते हैं। अभी हमारा चल रहा है Functions and Graphs, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, the function f x is equal to x square is equal to x plus x plus x x times, ठीक है, is defined at all real values of x, only at positive integer value of x, only at negative integer values of x, only at rational values of x, ठीक है। अगर देखा जाए थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है ना, देखने में लग रहा है कि एफ एक्स जो होता है एक्स स्क्वायर होता है, इसका हमें ग्राफ पता है कि इस तरीके से बनता है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं देखो एक्स की हर वैल्यू के लिए एफ एक्स डिफाइन है, ठीक है। बट ये फिर गलत है, ठीक है। ऑप्शन ए लगा देंगे वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमें सा, साथ में ये दिया हुआ है, ठीक है, x plus x plus x x time, मतलब एक्स स्क्वायर का वैसे मतलब वही है ना कि अगर x को x टाइम्स ऐड करें, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो सकता है, x की वैल्यूज क्या होंगी, हमेशा positive integer value, option B आएगा, ठीक है। क्योंकि हम ये बोल सकते हैं ना कि मैं टू, x की वैल्यू टू है अगर, तो मैं टू को टू टाइम्स ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। x की वैल्यू सपोज करो सेवन है, तो मैं सेवन को सेवन टाइम्स ऐड कर रहा हूँ, ठीक है, तब जाके मेरे पास फोर्टी नाइन आ रहा है, ठीक है। मैं हम कोई फ्रैक्शन में नहीं बोल सकता ना कि हाफ को हाफ टाइम्स ऐड कर रहा हूँ, या फिर थ्री पॉइंट फाइव को थ्री पॉइंट फाइव टाइम ऐड कर रहा हूँ, या फिर नेगेटिव इंटीजर वैल्यू भी नहीं आ सकती कि मैं माइनस टू को माइनस टू टाइम्स ऐड कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे जो x आएगा हमेशा पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू आएगा। अगर ये हमें ना दिया हो, ठीक है, हमें दिया हो f x is equal to x square, तब हम बोल सकते हैं कि all real values of x, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन था, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। आगे चलते हैं, ये भी काफी आसान सवाल है। तो जी एक्स हमें डिफाइन किया function one minus x, h x define किया है x upon x minus one, और हमें फाइंड करना है ratio g function of h of x and divided by h function of g of x, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे पता है जी ऑफ एक्स जो है वन माइनस एक्स है, ठीक है। तो g of h of x किसके इक्वल आ जाएगा फिर one minus h of x, ठीक है। अब मैं एच ऑफ एक्स की वैल्यू पुट कर देता हूँ one minus x upon x minus one, ठीक है। तो ये आ जाएगा x minus one minus x divided by x minus one, तो ये बेसिकली मेरे पास आ गया minus one by x minus one, ठीक है। सिमिलरली मुझे क्या चाहिए अब, h of g of x, ठीक है। तो ये x upon x minus one है, तो यहाँ पे जी ऑफ एक्स आ जाएगा, g of x divided by g of x minus one, ठीक है। तो जी ऑफ एक्स की वैल्यू क्या है, one minus x divided में क्या आ जाएगा, one minus x minus one, तो वन माइनस वन जीरो, ये आ जाएगा one minus x divided by minus of x, ठीक है। अब हमें इन दोनों का रेशियो चाहिए, ठीक है, या फिर एक चीज आप पहले हम रेशियो भी कर देते हैं, फिर देखते हैं दूसरा method. G of h of x divided by h of g of x, ठीक है, ये आ जाएगा minus one divided by x minus one, ठीक है। अब देखो एक्स माइनस वन कॉमन है ना दोनों में, तो हम एक काम कर सकते हैं, चलो देखते हैं इसको, कोई बात नहीं, one minus x divided by minus of x, ठीक है। तो ये बेसिकली आ जाएगा, इसको हम इस तरीके से लिख लेते हैं, one minus one x minus one into minus x upon one minus x, ठीक है। अब इसको मैं चलो अगले स्टेप में करता हूँ, माइनस माइनस में नीचे मल्टीप्लाई कर देता हूँ, वन माइनस एक्स बना लेते हैं, ठीक है, into minus of x divided by one minus x, ये आ जाएगा minus x upon one minus x square, ठीक है। थोड़ा सा लेंथी हो गया, तो इससे शॉर्ट मुझे लग रहा है कि ये one upon x minus one है, ठीक है। तो जी ऑफ एक्स है मेरा वन माइनस एक्स, तो ये minus one upon minus g of x आ गया, ठीक है। बेसिकली ये one upon g of x आ गया। ये मेरा किसके इक्वल है, अगर मैं माइनस के साथ ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दूं, ये मेरा one minus x, x minus one upon x, और ये मेरा है one by h of x, ठीक है, ये ज़्यादा बेटर है, ठीक है, x minus one upon x. और इन दोनों का रेशो चाहिए मुझे, यानी कि मैं इसका और इसका रेशो मैं अगर निकालूंगा, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, g of h of x divided by h of g of x is equal to one by g of x divided by one by h of x, तो एच ऑफ एक्स ऊपर आ जाएगा, ठीक है, तो ऑप्शन ए आ जाएगा। तो ये वाला मेथड ज़्यादा बेटर है, अगर हम यहाँ पे करेंगे थोड़ा सा लेंथी हो रहा है, और जो ये हमने आंसर निकाला फिर हमें देखना पड़ेगा, ठीक है, कि ये हमने आंसर निकाल लिया, उससे पता चल गया हमें कि बी और डी तो नहीं आ रहा, ए और सी में चेक करने पड़ेंगे दोनों को डिवाइड करके, ठीक है। तो option A is the correct answer. या फिर आप इसको एक और तरीके से ट्राई कर सकते हो कि एक्स की कोई वैल्यू रख के, ठीक है, अगर वो उससे भी एक ट्राई करके देख लेना कि उससे शॉर्ट आ रहा है या उससे लेंथ ही आ रहा है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी आसान है, बस थोड़ा सा इसमें टाइम लगेगा। हमें दिया हुआ है for a non zero x a into f of x plus b into f of one by x is equal to one by x minus twenty five where a not equal to b, then integration of function with respect to x, limit है वन से टू, ठीक है, इज। तो सबसे पहले मुझे फंक्शन चाहिए ना एफ ऑफ एक्स, तो इसको मुझे एलिमिनेट करना है, ठीक है। तो इसको हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले अगर मैं इस इक्वेशन में x को रिप्लेस कर दूं वन बाय एक्स के साथ, ठीक है, तो मेरे पास क्या आएगा, a f of one by x plus b f of x is equal to x minus twenty five, ठीक है। तो मैंने x को वन बाय एक्स से रिप्लेस कर दिया पूरी इक्वेशन में। अब मैं क्या कर सकता हूँ, अगर देखा जाए मेरे पास दो इक्वेशन बन गई, दो वेरिएबल वाली, जिसमें एफ ऑफ एक्स है, f of one by x है, तो इसको मुझे एलिमिनेट करना है, ठीक है। एलिमिनेट करने के लिए इसका कोफिशिएंट मुझे सेम करना पड़ेगा, तो मैं इसको ए से मल्टीप्लाई कर देता हूँ इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन को मैं बी से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो इस इक्वेशन को अगर मैं बी से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास आएगा a b f of one by x plus b square f of x is equal to b x minus twenty five b, ठीक है। और इस इक्वेशन को मैं ए से मल्टीप्लाई करूंगा, ठीक है। तो पहले मैं ये वाला फैक्टर लिख लेता हूँ उधर, ठीक है। ए से किया a b f of one minus x plus a से मल्टीप्लाई करूंगा a square f of x a by x minus twenty five a, ठीक है। अब ये इक्वेशन वन, इक्वेशन टू, ठीक है। इक्वेशन टू में से हम इक्वेशन वन माइनस कर देते हैं, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, तो इधर बचेगा a square f of x minus b square f of x divide by a of x minus twenty five a minus b x plus twenty five b, ठीक है। एफ एक्स को एक साइड रख के one by a square plus b square, ठीक है। यहाँ पे आएगा a by x minus twenty five a minus b x plus twenty five b. अब इसको करना हमें इंटीग्रेट, तो इंटीग्रेट नए पेज पे कर लेते हैं। Integration of f of x from one to two, ठीक है, sorry a minus b square, तो one by a square minus b square common, मतलब कांस्टेंट तो बाहर निकाल लिया, ए वन से two a by x minus twenty five a minus b x plus twenty five b d of x, ठीक है। तो सबसे पहले इंटीग्रेशन ए बाय एक्स का, ये आ जाएगा l n x, sorry a into l n x minus twenty five a तो कांस्टेंट है तो twenty five a x minus b x का b x square divide by two plus twenty five b of x one से टू तक, ठीक है। तो इसको हम अगर डायरेक्टली थोड़ा देखें, पहले हम इसमें ही lower limit upper limit lower limit put कर देते हैं। ए बाहर रखा l n two minus l n one, l n one तो जीरो आ गया, लिखने की जरूरत। जब पेपर में कर रहे हो तो कोशिश करो कि जो जो स्टेप हम हटा सकते हैं, जितना हम कम लिखें उतना बेटर रहेगा, ठीक है। बट ये प्रैक्टिस से आएगा धीरे धीरे। ट्वेंटी फाइव ए फिर upper limit minus lower limit minus b, upper limit two का स्क्वायर डिवाइड बाय टू तो टू ही आ जाएगा, lower limit one by two plus twenty five b two minus one, ठीक है। ये आ जाएगा a l n two minus two minus one, one ही आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव ए आ जाएगा माइनस ये क्या आ जाएगा two minus one by two यानी कि थ्री बाई टू बी यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बी, ठीक है। और साथ साथ अगर एग्जाम में तो ऑप्शन भी चेक करते रहना है, ठीक है, क्योंकि ये सब्जेक्टिव पेपर नहीं है कि हमें पूरा लिखना ही है एंड तक। तो ये आ जाएगा a square minus b square, यहाँ पे ए कॉमन आ गया l n two minus twenty five, ठीक है, मैं ऑप्शन के हिसाब से बना रहा हूँ, माइनस ये इसको हम सॉल्व करेंगे तो twenty five into fifty minus three forty seven positive, forty seven by two b, ठीक है। तो ये फाइनल आंसर आएगा हमारा जो कि ऑप्शन ए, ठीक है। Next question, which one of the following graphs describe the function f of x is equal to e raised to power minus x x square plus x plus one, ठीक है। तो इसको हम कर सकते हैं इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन के कंसेप्ट से, ठीक है। ये वैसे डिफरेंशिएशन में आना चाहिए, चलो ग्राफ बना हुआ है इसमें। तो सबसे पहले फंक्शन देखिए, ये डिक्रीजिंग है, ठीक है, कहीं पे भी इंक्रीजिंग नहीं है जीरो के बाद, ठीक है। यहाँ पे इस कुछ एक पॉइंट तक इंक्रीजिंग है, फिर डिक्रीजिंग है, ये वाला डिक्रीजिंग फिर इंक्रीजिंग फिर डिक्रीजिंग, ठीक है। ये वाला डिक्रीजिंग भी है और नेगेटिव भी जा रहा है और फिर इंक्रीजिंग फिर डिक्रीजिंग, ठीक है। सबसे पहले देखो अजय, अगर मैं देख बात करूं e की पावर माइनस एक्स कभी भी नेगेटिव नहीं आता, ठीक है, माइनस और इनफाइनाइट जाके जीरो आ जाएगा, ठीक है, बस ये हो सकता है कि नेगेटिव नहीं जाएगा। और x की वैल्यूज पॉजिटिव है तो ये भी हमेशा पॉजिटिव रहेगा, तो ऑप्शन डी तो हमेशा आएगा ही नहीं, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। और अब मुझे देखना है कि किस रीजन में इंक्रीजिंग है या फिर डिक्रीजिंग है, ठीक है। मैक्सिमम मिनिमम से भी कर सकते हैं कि देखो इसका एक मैक्सिमा है किसी x की वैल्यू पे, यहाँ पे मिनिमा मैक्सिमा, ठीक है, तो वैल्यू चेक करते हैं, तो इसका फर्स्ट डिफरेंशिएशन करते हैं। मेरा फंक्शन जो है वो है e की power minus of x, x square plus x plus one, ठीक है। F डैश एक्स अगर करें तो e की पावर माइनस एक्स को मैंने ऐसे ही रखा, अंदर का डिफ्रेंशिएशन किया तो टू एक्स प्लस वन आया, फिर e की पावर माइनस एक्स का किया तो माइनस आगे आ जाएगा, ठीक है, x square plus x plus one, ठीक है, e की पावर माइनस एक्स और two x plus one minus x square minus x minus one, ठीक है, तो e की पावर माइनस एक्स ये आ जाएगा minus x square plus x, ठीक है, तो ये आ गया। इसको मैं जीरो के इक्वल रखूंगा ताकि मेरे पास पॉइंट आ जाए मैक्सिमम मिनिमा के, ठीक है। यहाँ पे फंक्शन इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग पे चेंज हो रहा है, ठीक है। तो एफ डैश एक्स को मैंने जीरो के इक्वल रखा, तो e की power minus x minus x square plus x, तो ये बेसिकली आ जाएगा माइनस ई की पावर माइनस एक्स, एक्स बार निकाल लिया तो एक्स माइनस वन, ठीक है, कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो इक्वल टू जीरो रखूंगा मैं इसको, तो मेरा x zero और x is equal to one, ठीक है। ये दो पॉइंट है जिसपे मैक्सिमम मिनिमम हो सकता है, यहाँ पे फंक्शन इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग में चेंज हो रहा है, ठीक है। तो देखो जीरो का तो कोई मतलब बनता नहीं है क्योंकि जीरो से पहले का तो हमें कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। हम x is equal to one पे चेक कर लेते हैं। अच्छा एक मिनट, हमें क्या करना है, एक मिनट, यहाँ पे इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग चेक करते हैं, मैक्सिमम मिनिमम बाद में देखते हैं। सबसे पहले क्या है, जीरो वन, ठीक है। अब जीरो से कम वैल्यू, तीन इंटरवल बन गए, जीरो से छोटा, जीरो वन के बीच में, वन से लेकर टू के बीच में। अब हमें वैल्यू देखनी है एफ डैश एक्स की, ठीक है। एफ डैश एक्स जो कि है मेरा ई की power minus x, x, x minus one, ठीक है। जब x की वैल्यू जीरो से कम है, सपोज करो मैं एक वैल्यू पुट करता हूँ x की माइनस वन, ठीक है, x की वैल्यू में माइनस वन पुट करूंगा तो ये minus one, minus one, minus one, minus two, तो ये प्लस का टू आ गया और ये तो पॉजिटिव है ही, तो ये बेसिकली आ जाएगा एफ डैश माइनस वन जो आएगा माइनस टू ई की पावर माइनस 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 प्लस हो गया प्लस वन, तो ये नेगेटिव आ गया तो यहाँ पे फंक्शन आएगा डिक्रीजिंग, ठीक है। तो यहाँ तक जीरो तक फंक्शन कुछ डिक्रीजिंग सा बन रहा होगा इस तरीके से, ठीक है। अब जीरो से वन के बीच में इंक्रीजिंग ही आएगा, चेक कर सकते हैं हम कोई भी वैल्यू पुट करके। तो मैं हाफ पुट कर रहा हूँ, हाफ पुट अगर करूंगा माइनस ई की पावर माइनस हाफ, ठीक है, one by two, half minus one minus half आ जाएगा, तो ये पॉजिटिव वन बाय फोर ई की पावर माइनस वन बाय टू, ठीक है। तो ये greater than less than zero, greater than zero, तो यहाँ पे इंक्रीजिंग आएगा, ठीक है। वन के बाद डिक्रीजिंग ही आएगा, ठीक है। कोई भी वैल्यू पुट कर देख लो, वन के बाद मैं टू पुट करूंगा तो माइनस, यहाँ पे two, two minus one two, तो टू ई की पावर माइनस टू, तो ये लेस देन क्या है जीरो, तो यहाँ पे फंक्शन क्या आएगा डिक्रीजिंग, ठीक है। अब हम देख सकते हैं जीरो के बाद इंक्रीजिंग है, जीरो से वन के बीच में, फिर डिक्रीजिंग है, वो सिर्फ बी में हो रहा है। देखो पहले इंक्रीजिंग फिर डिक्रीजिंग, ठीक है। ए में तो कुछ इंक्रीजिंग हो ही नहीं रहा, फंक्शन इंक्रीज नहीं हो रहा जीरो के बाद कहीं पे भी। और सी में क्या हो रहा है, पहले डिक्रीजिंग, ये गलत है, ठीक है, तो ऑप्शन बी सही है, ठीक है। और अगर बात की जाए मैक्सिमम मिनिमम ए की पॉइंट है वन, अब वन पे चेक करोगे अगर हम एफ डबल डैश एक्स, ठीक है, एफ डबल डैश एक्स अगर मैं करूंगा, हम्म, इसको करना है ना मुझे, तो सबसे पहले मैं ई की पावर माइनस ऐसे रखता हूँ, इसका माइनस टू ऑफ एक्स आ जाएगा, फिर माइनस ई की power minus x, x square plus x, ठीक है। ई की पावर माइनस एक्स मैंने कॉमन निकाला तो minus two of x plus x square minus x, e की पावर माइनस एक्स और x square minus three x, ठीक है। अगर मैं वन पे मुझे चेक करना है, f double dash one put करूंगा, ई की पावर माइनस वन और वन माइनस थ्री, ठीक है, तो ये माइनस टू ई की पावर माइनस वन आ गया जो कि लेस देन जीरो है, तो इसका मतलब वन पे मैक्सिमा है, ठीक है। तो पूरा डिटेल में हमने क्वेश्चन कर लिया, बट पेपर में अगर आपकी प्रैक्टिस होगी तो इतना टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, consider the plot of f of x versus x as shown below, ठीक है। पहले प्लॉट दिया हमें, एक ऑड फंक्शन है, हमें साफ साफ दिख रहा है, ठीक है, और इसका हमें फाइंड करना है। Suppose f of x is equal to minus five to x f y d y which is one of the following graph of f of x, ठीक है। यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, यहाँ पे कैपिटल एफ ऑफ एक्स आना चाहिए, ठीक है, ये हर जगह, ठीक है। अब सबसे पहले इंटीग्रेशन करनी है मुझे। अब ये ऑड फंक्शन है, ठीक है, एक चीज हमें ये ध्यान होनी चाहिए, और ऑड फंक्शन का इंटीग्रेशन इवन फंक्शन आएगा, तो ऑप्शन ए और बी तो नहीं आएगा। दूसरी चीज अगर देखा जाए इंटीग्रेशन जो है वो क्या करेगी, एरिया अंडर द कर्व है ना। जैसे हम माइनस फाइव से स्टार्ट किए, अब माइनस फाइव से माइनस फाइव तक करेंगे तो जीरो ही है इंटीग्रेशन, ठीक है। जैसे माइनस फाइव से लेके माइनस फोर तक की, उसका मतलब क्या होगा, सपोज करो यहाँ पे माइनस फोर है तो बेसिकली वो ये एरिया बताएगा, ठीक है। अब एरिया जे एक्स एक्सिस के नीचे है तो एरिया नेगेटिव आएगा। इसका मतलब क्या है, जब हम यहाँ से इंटीग्रेट करते हुए जाएंगे, जैसे जैसे एक्स के लिए बढ़ती जाएगी एरिया बढ़ बढ़ रहा है बढ़ रहा है बढ़ रहा है, जीरो तक एरिया बढ़ेगा, बट ये नेगेटिव क्योंकि ये एक्स एक्सिस के नीचे वाला एरिया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एकदम नहीं एरिया बढ़ रहा ना, ये गलत है कि माइनस फाइव से एकदम एरिया बढ़ गया, नहीं, धीरे धीरे बढ़ रहा है, ठीक है, ये बढ़ा, ठीक है, यहाँ तक एरिया बढ़ा अगर मैंने जीरो तक इंटीग्रेशन की है, ठीक है। जब जीरो के बाद सपोज करो मैं वन तक इंटीग्रेशन की मैंने, सपोज करो यहाँ पे वन है मान लो, ठीक है, ये एरिया तो उसने ऐड कर लिया था पर ये नेगेटिव था, फिर अभी पॉजिटिव एरिया ऐड होना स्टार्ट हो गया। सपोज करो यहाँ तक मैंने एरिया काउंट किया, यहाँ पे मान लो कि माइनस थ्री था, ठीक है, अब यहाँ पे पॉजिटिव ऐड होना स्टार्ट हो गया, तो ओवरऑल ये डिक्रीज होना स्टार्ट हो गया हमारा नेगेटिव, पॉजिटिव चीज एरिया ऐड हो रहा है, ठीक है। और फाइव तक जाते आते ये नेगेटिव एरिया ये पॉजिटिव एरिया, ठीक है, दोनों ऐड होके क्या हो गए, जीरो हो गए, ठीक है। तो ऑप्शन आ जाएगा सी। एक तो ये तरीका हो गया, दूसरा ये हो गया कि हमें पता है कि इंटीग्रेशन अगर कोई कांस्टेंट है, कांस्टेंट का इंटीग्रेशन होता है एक्स, ठीक है, अगर एक्स है तो उसका इंटीग्रेशन होगा एक्स स्क्वायर बाय टू, यानी कि कांस्टेंट का इंटीग्रेशन लीनियर होगा, यानी एक्स की पावर वन, लीनियर का इंटीग्रेशन एक्स स्क्वायर, यानी कि थोड़ा कर्व आएगा, ठीक है। तो इसका मतलब जब मैं इंटीग्रेशन स्टार्ट किया तो ये जो ये वाला पार्ट है, ठीक है, इसका इंटीग्रेशन थोड़ा सा कर्व आएगा, ठीक है, इस तरीके से। फिर जब ये वाला पार्ट है, ये थोड़ा, ये कांस्टेंट है, इसका लीनियर, ठीक है, इस तरीके से ऐसा कुछ होगा कि यहाँ पे ग्राफ अच्छे से नहीं दिख रहा, ये वाला कर्व होगा थोड़ा सा, वो इस पार्ट का इंटीग्रेशन हो गया, ठीक है। अब बीच वाला पार्ट थोड़ा सा कांस्टेंट होगा, मतलब सॉरी लीनियर होगा, लाइन, ठीक है, वो इस पार्ट का इंटीग्रेशन है। फिर माइनस टू से जीरो, ठीक है, तो वो थोड़ा कर्व होगा, जीरो से टू भी कर्व होगा, फिर लीनियर सा होगा, फिर दोबारा फिर कर्व होगा, ठीक है। एक ये भी चीज देख सकते हो, अगर सपोज करो कि एक ऑप्शन इस तरीके से होता कि अगर मैं एरिया वाले कंसेप्ट से बात करूं कि एरिया पहले नेगेटिव बढ़ रहा था, फिर मैंने बोल दिया कि वो वहां पे पॉजिटिव ऐड होना स्टार्ट हो गया, तो पॉजिटिव साइड फिर जीरो हो गया। सपोज करो एक ऐसा ग्राफ होता साथ में हमारे, ठीक है। अब इसमें भी तो एरिया बढ़ ही रहा है, मतलब इसका एरिया हम काउंट कर रहे हैं नेगेटिव नेगेटिव, तो नेगेटिव बढ़ रहा है, ठीक है, फिर पॉजिटिव ऐड होना स्टार्ट हो गया तो डिक्रीज होना स्टार्ट हो गया, बट ये नहीं आएगा, ये आएगा वो इस कंसेप्ट से, ठीक है, कि अगर यहाँ पे लाइन लीनियर है तो यहाँ पे कर्व आएगा, ठीक है, ये पॉसिबल ही नहीं है। तो बस अगर ऐसा ऑप्शन होता तो।
ठीक है, तो ये हमारे पांच क्वेश्चन इस वीडियो खत्म हो गए। तो मैंने कोशिश किया कि काफ़ी एक्सप्लेन कर करूं, ठीक है। हो सकता है कि एग्जाम में आपको बहुत एक्सप्लेन करने की जरूरत ना पड़े, ठीक है, बट फिर भी सीखने के मकसद से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर भी कुछ डाउट रह गया हो नीचे आप कमेंट कर सकते हो, नहीं तो एप्टीट्यूड ग्रुप वाले में पूछ सकते हो। और वीडियोस को सीखा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much.